अगर दोस्तों आप भी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का केवाईसी फॉर्म भरना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। इस वीडियो में हम आपको डिटेल से बताने वाले हैं कि किस तरह से स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का केवाईसी फॉर्म भरा जाता है। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको अपनी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की ब्रांच से इस फॉर्म को प्राप्त कर लेना है। केवाईसी फॉर्म को प्राप्त करने के बाद सबसे पहले यहाँ पे आपको अपनी एक रंगीन पासपोर्ट साइज फोटो को चिपका देना है। फोटो को चिपकाने के बाद यहाँ पर देखिएगा आपको सबसे ऊपर ब्रांच को भरने का ऑप्शन मिल रहा है। आपका जिस भी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की ब्रांच में अकाउंट है उस बैंक ब्रांच का नेम आपको यहाँ पे भर देना है। बैंक ब्रांच का नेम भरने के बाद आपको एक नंबर पर देखिएगा पर्सनल डिटेल्स भरने का ऑप्शन मिल रहा है। आपको अपना नेम यहाँ पे भरना है। आपको इन बॉक्स के अंदर कैपिटल वर्ड के अंदर अपना फर्स्ट नेम, मिडिल नेम और लास्ट नेम को भर देना है। जैसे मेरा नेम अशोक कुमार कुमावत है तो मैं फर्स्ट नेम में अशोक भरूंगा, मिडिल नेम में कुमार और लास्ट नेम के अंदर कुमावत भर दूंगा। इसी तरह से आपको भी अपना नेम भर देना है। नेम को भरने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिएगा आपको सेकंड नंबर पर अकाउंट नंबर भरने का ऑप्शन मिल रहा है। आपको अपनी बैंक पासबुक में से देखकर यहाँ पे अपने अकाउंट नंबर को भर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको अपनी रेजिडेंशियल स्टेटस में यहाँ पे आपको रेजिडेंशियल इंडिविजुअल को टिक कर देना है। अब यहाँ पर देखिएगा आपको ऑक्यूपेशन टाइप में आपको सेलेक्ट करना है। अगर आप सर्विसमैन है तो आपको एक नंबर पर टिक करना है, या फिर आप प्राइवेट सेक्टर में काम करते हैं तो आपको सेकंड नंबर वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। अगर आप हाउस वाइफ है तो यहाँ पे टिक करना है और अगर आप स्टूडेंट है तो आपको यहाँ पे टिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको अपनी एनुअल इनकम को यहाँ पे भरना है। आपकी जितनी भी एनुअल इनकम है उसे आपको यहाँ पे भर देना है। अब यहाँ पर देखिएगा आपको आइडेंटिफिकेशन इंफॉर्मेशन भरनी है। सबसे पहले दोस्तों आपको अपने आधार कार्ड के नंबर को यहाँ पे भर देना है। आधार कार्ड के नंबर को भरने के बाद आपको अपने पैन कार्ड के नंबर इन बॉक्स के अंदर भरना है। अगर दोस्तों आपके पास पैन कार्ड नहीं है तो आपको Form 60 भरना होगा। Form 60 किस तरह से भरा जाता है उस वीडियो की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। उस वीडियो को देखकर आप Form 60 को भर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिएगा आपको इन डॉक्यूमेंट्स में से अगर आप कोई भी एक डॉक्यूमेंट अटैच करना चाहते हैं तो उस डॉक्यूमेंट के आगे आपको टिक करना है और उस डॉक्यूमेंट्स के यहाँ पे नंबर आपको भर देना है। जैसे voter ID card, passport, driving licence, NREGA job card, इनमें से आप कोई भी एक डॉक्यूमेंट लगाना चाहते हैं तो उस डॉक्यूमेंट्स के आगे जो बॉक्स दिख रहा है उसके ऊपर टिक करना है और उस डॉक्यूमेंट्स के नंबर आपको यहाँ पे भर देना है।
अब देखिएगा आपको अपने एड्रेस को भरने का ऑप्शन मिल रहा है। जैसे अगर आपका करंट या परमानेंट एड्रेस है तो उसको यहाँ पे आपको भर देना है। एड्रेस को भरने के बाद दोस्तों आपका जो डिस्ट्रिक्ट यानी जिला है उसका नेम आपको यहाँ पे भरना है। आपका जो विलेज है उसका नेम इन बॉक्स के अंदर भर देना है। आपका जो पोस्ट कोड या पिन कोड है उसे आपको यहाँ पे भरना है और जो आपका स्टेट है स्टेट नेम आपको यहाँ पे भर देना है। अगर दोस्तों आपका जो करंट या फिर परमानेंट एड्रेस और लोकल एड्रेस सेम है तो आपको इसे आपको छोड़ देना है। अब अगला ऑप्शन आता है आपको कॉन्टैक्ट डिटेल अपनी भरनी है। आपको अपने मोबाइल नंबर इनबॉक्स के अंदर भर देना है। मोबाइल नंबर को भरने के बाद आपके पास अगर ईमेल आईडी है तो उस ईमेल आईडी को यहाँ पे आपको भर देनी है। अब आप जिस भी दिनांक को इस केवाईसी फॉर्म को भर रहे हैं उस दिन की आपको दिनांक और जो आपका पैलेस यानी स्थान है उस स्थान का नेम आपको इनबॉक्स के अंदर भर देना है। यहाँ पर आपको अपने सिग्नेचर कर देना है। ध्यान रखिएगा सिग्नेचर आपको वही करना है जो आप बैंक अकाउंट में लेन देन करते समय करते हैं। नीचे वाले Form को आपको नहीं भरना है। यह बैंक यानी for office use only bank कर्मचारियों के लिए है, इसे आपको नहीं भरना है। तो इस तरह से दोस्तों आपका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का केवाईसी फॉर्म भरकर तैयार हो जाता है। अब दोस्तों आपको हम बता देते हैं कि इस केवाईसी फॉर्म के साथ आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स की फोटोकॉपी लगानी है। आपको इस केवाईसी फॉर्म के साथ अपने आधार कार्ड की फोटोकॉपी और पैन कार्ड की फोटोकॉपी लगानी है। फोटोकॉपी पर आपको अपने हस्ताक्षर कर देना है, यानी सेल्फ अटेस्टेड आपको कर देनी है। तो इस तरह से दोस्तों आप भी आसानी से घर बैठे ही स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का केवाईसी फॉर्म भर सकते हैं। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करिएगा और हमारे चैनल Emitra Gyan को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा ताकि ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो आपको समय-समय पर मिलते रहे। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।